दोस्तों आज हम 10 ऐसे फैक्ट लेकर आए हैं जिन्हें आप नहीं जानते होंगे, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। नंबर 10, भारत ने 2020-21 के दौरान 7 नए देशों Yemen, Indonesia, Bhutan, Philippines, Iran, Cambodia और म्यांमार को पर्याप्त मात्रा में अनाज का निर्यात किया गया। नंबर 9, भारत ने इस साल 2022 में गेहूं का निर्यात विदेशों में 70 लाख टन किया। नंबर 8, भारत ने कोविड-19 के दौरान 76 देशों को 6 करोड़ से भी ज्यादा वैक्सीन भेजी है, यानी कि 456 करोड़ की वैक्सीन भारत ने विदेशों में सप्लाई की है। नंबर 7, क्या आपको पता है भारत की सरकार पर कितना कर्ज है? देश की जनसंख्या इस समय 130 करोड़ होने का अनुमान लगाया जा रहा है। इस लिहाज से हर नागरिक पर करीब 1 लाख रुपये का कर्ज आएगा। वित्त मंत्रालय ने एक रिपोर्ट में बताया है कि सरकार पर कुल कर्ज का बोझ बढ़कर 128.41 लाख करोड़ रुपये हो गया है। नंबर 6, भारत पर पिछले 5 साल में कितना कर्ज बढ़ा है? साल 2021 में मार्च माह के खत्म होने तक देश पर विदेशी कर्ज 570 अरब डॉलर था। साल 2020 में यह आंकड़ा 558 अरब डॉलर था। साल 2019 में 543 अरब डॉलर था। साल 2018 में 539 अरब डॉलर और 2017 में देश पर 471 अरब डॉलर विदेशी कर्ज था। नंबर 5, क्या आपको पता है भारत में National Highway Authority of India NHAI की वेबसाइट के अनुसार देश में 700 से ज्यादा टोल प्लाजा हैं। नंबर 4, भारत में National Highway Authority of India NHAI ने 2020 में टोल की एक दिन की कमाई 86 करोड़ से भी ज्यादा करके रिकॉर्ड बना दिया। नंबर 3, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के मुताबिक भारत की जनसंख्या 136 करोड़ 30 लाख 6 हजार से भी ज्यादा है, लेकिन उसके सामने टैक्स पेयर 8 करोड़ 22 लाख 23,407 करोड़ 2020 से 2021 में थे। नंबर 2, सरकार कर्ज क्यों लेती है? यह सवाल आपके मन में भी आया होगा। दरअसल सरकार का खर्च हमेशा उसकी आय से ज्यादा होता है। हर साल की परिस्थितियों के मुताबिक सरकार को शिक्षा, स्वास्थ्य और बुनियादी ढांचे जैसे कल्याण और विकास के कार्यों पर भारी रकम खर्च करनी पड़ती है। इसलिए सरकार को उधार लेना पड़ता है, जिसकी वजह से देश पर कर्ज बढ़ता जाता है। नंबर 1, जिस तरह श्रीलंका और पाकिस्तान चीन का कर्ज नहीं चुका पाए, जिससे वहां की जनता को महंगाई का सामना करना पड़ रहा है। वैसे तो भारत का स्थान वर्तमान में 116 देशों में से 107वां स्थान है। आयरलैंड की एक एजेंसी ने यह दावा किया है कि आने वाले समय में भारत के कर्जे को देखकर ऐसा लग रहा है कि भारत में भुखमरी के आसार दिख सकते हैं। इसलिए देश बचाओ, देश बढ़ाओ। जय हिंद। दोस्तों जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।